नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel unique study 360 में। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे आपके साथ हमारी GK & GS की सीरीज़ का सेट 8। तो दोस्तों देखते हैं सेट 8 का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। निम्नलिखित में से किसने संस्कृत नाटक मुद्रा राक्षस लिखा था? तो मुद्रा राक्षस नाटक जो है दोस्तों वो लिखा था विशाखा दत्त ने, वो लिखा था विशाख दत्त ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संस्थान ने लो कास्ट डर्ट डिटेक्टर का आविष्कार किया जो किसी स्थान को सफाई की आवश्यकता होने पर अधिकारियों को, अधिकारियों को सूचित करता है? वो दोस्तों है आईआईटी खड़गपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस भारतीय वैज्ञानिक की पहचान करें जिन्होंने खगोल विज्ञान में अपने उल्लेखनीय योगदान के लिए प्रतिष्ठित डैन डेविड पुरस्कार, डैन डेविड प्राइज जीता है। तो डैन डेविड प्राइज जो, जो दोस्तों जीता था वो थे श्रीनिवास कुलकर्णी, वो थे हमारे श्रीनिवास कुलकर्णी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एल देवेंद्रो सिंह निम्नलिखित में से किस खेल से जुड़े हुए हैं? तो एल देवेंद्रो जो हैं दोस्तों वो मुक्केबाजी से जुड़े हुए हैं, वो मुक्केबाजी से जुड़े हुए हैं। विश्व का सबसे बड़ा जलीय निकाय कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा जलीय निकाय जो दोस्तों वो है हमारा प्रशांत महासागर। अ, उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर और सोनभद्र में डैश खनिज पाया जाता है। तो उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर और सोनभद्र में दोस्तों संगमरमर पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्यकालीन प्रसिद्ध साहित्यिक प्रतिभा गुरु बसव ने किस भाषा में अपने प्रसिद्ध साहित्य कार्यों को संकलित किया है? तो उनकी जो प्रसिद्ध भाषा है दोस्तों वो है कन्नड़, वो है कन्नड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अ, बागुइयो शहर को पाइन सिटी भी कहा जाता है, यह शहर किस देश में स्थित है? तो ये शहर जो है दोस्तों ये है फ्लोरिडा में स्थित है, ये शहर फ्लोरिडा में स्थित है। पुस्तक हंगरी टाइड के लेखक का नाम क्या है? तो पुस्तक जो हंगरी टाइड है उसके लेखक है अमिताभ घोष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सरकारी स्वामित्व वाली गैस उत्पादक कंपनी गेल इंडिया लिमिटेड ने देश का दूसरा सबसे बड़ा रूफटॉप और सौर ऊर्जा संयंत्र कहाँ पर स्थापित करने का अधिकार प्राप्त कर लिया है? तो ये है दोस्तों उत्तर प्रदेश में, ये होगा उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस अगेंस्ट आर्ट्स के लेखक कौन है? तो एस अगेंस्ट आर्ट के लेखक हैं सानिया मिर्जा, सानिया मिर्जा। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म की नींव डैश महान सच्चाइयों एवं डैश अंगीय पथ पर आधारित है। तो ये दोस्तों जो है 4 और 8, बौद्ध धर्म की नींव चार महान सच्चाइयों और चार महान सच्चाइयों और आठ अंगीय पथ पर आधारित है। चार और आठ, चार और आठ, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने रघुवंश संकलित किया है? तो रघुवंश जो है वो रघुवंश के संकलित कर्ता जो है वो है कालिदास।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनघा देशपांडे निम्नलिखित में से किस खेल से जुड़ी हुई हैं? तो अनघा पांडे जो है ये क्रिकेट से जुड़ी हुई हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित S U P A C E portal किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ये पोर्टल जो है सर्वोच्च न्यायालय द्वारा लॉन्च किया गया है। हरे कृष्ण मेहताब द्वारा लिखित पुस्तक ओडिशा इतिहास का विमोचन किसने किया? तो ओडिशा इतिहास का विमोचन नरेंद्र मोदी ने किया, नरेंद्र मोदी। नेल्सन मंडेला विश्व मानवतावादी पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये जो हैं, ये जो हैं दोस्तों, इनको ये जो हैं हमारे इनका नाम है दोस्तों रोमाना रोमाना सिंह सहगल। इनका नाम है दोस्तों रोमाना सिंह सहगल। हाल ही में किस राज्य के आदिवासी समुदाय द्वारा सिगमो उत्सव का आयोजन किया गया? तो सिगमो उत्सव का आयोजन जो है दोस्तों ये गोवा के द्वारा किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फीफा अवार्ड 2021 से किस बॉलीवुड अभिनेता को सम्मानित किया गया? तो फीफा अवार्ड 2021 को से अमिताभ बच्चन को सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे नैसकॉम की पहली महिला चेयरपर्सन के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये दोस्तों है रेखा मेनन, रेखा मेनन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पंचतंत्र का लेखक कौन है? तो पंचतंत्र का लेखक जो है दोस्तों वो विष्णु शर्मा है। येलोस्टोन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो येलोस्टोन राष्ट्रीय उद्यान संयुक्त राज्य अमेरिका में है। येलोस्टोन जो है ये संयुक्त राज्य अमेरिका में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम स्वीकार्य संख्या क्या है? तो राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम स्वीकार्य संख्या जो है दोस्तों वो 250 है। प्रतिष्ठित अंतर्राष्ट्रीय खेल आयोजनाओं में प्रशिक्षकों को पदक विजेताओं को तैयार करने के लिए कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? तो ये दोस्तों द्रोणाचार्य पुरस्कार, ये है हमारा द्रोणाचार्य पुरस्कार। नेक्स्ट है, समाचार में अक्सर देखा जाने वाला शब्द ब्रेक्सिट निम्नलिखित निम्नलिखित देशों में से में, में किस देश से संबंधित है? तो ये दोस्तों है यूके से, ये है यूके से। कनाडा के सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के रूप में नियुक्त होने वाली पहली पगड़ी वाली सिख महिला कौन बन गई हैं? तो वो जो सिख महिला बन गई दोस्तों वो है पलविंदर कौर शेरगिल, पलविंदर कौर शेरगिल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिवशंकर प्रसाद चौरसिया का संबंध किस खेल से है? तो शिवशंकर प्रसाद चौरसिया का संबंध गोल्फ से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐश्वर्य ऑयल फील्ड डैश में है। ऐश्वर्य ऑयल फील्ड ये राजस्थान में है। ऐश्वर्य ऑयल फील्ड दोस्तों ये जो है ये राजस्थान में है। ग्रीनविच में दोपहर के बारह बजे हैं। एट्टी टू एंड हाफ पूर्वी देशांतर पर इस समय कितना समय हुआ होगा? तो अगर ग्रीनविच पे बारह बजे हैं दोस्तों तो वहाँ पर साढ़े पाँच बजा होगा, साढ़े पाँच P M, five thirty P M. Gautam Buddha ने अपना पहला उपदेश डैश में दिया था, तो गौतम बुद्ध ने अपना पहला उपदेश जो है सारनाथ में दिया था। विश्व के सबसे प्रतिष्ठित अंग्रेजी भाषा साहित्यिक पुरस्कार का नाम क्या है? तो इस पुरस्कार का नाम है दोस्तों मैन बुकर पुरस्कार, मैन बुकर पुरस्कार।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बेसिन की संधि पर किस वर्ष हस्ताक्षर किए गए थे? तो बेसिन की संधि पर हस्ताक्षर 1802 में किए गए थे। अन्नमैया मध्ययुगीन काल के एक कवि गायक थे। वे किस वर्तमान भारतीय राज्य से संबंधित थे? तो वो दोस्तों थे आंध्र प्रदेश से। आंध्र प्रदेश से सप्तवर्षीय युद्ध दो देशों के बीच लड़ा गया था। उन देशों में से एक फ्रांस था, तो दूसरा देश कौन सा था? तो दूसरा दोस्त था दोस्तों ब्रिटेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्च 2021 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एवं बांग्लादेश की प्रधानमंत्री शेख हसीना ने किस यात्री ट्रेन को हरी झंडी दिखाई? तो उस ट्रेन का नाम था दोस्तों Mitali express Mitali express. Next question है, हाल ही में महाराष्ट्र सरकार ने गोरेवाड़ा चिड़ियाघर का नाम बदलकर किसके नाम पर रख दिया है? तो ये रखा गया है बाला साहेब ठाकरे के नाम पर, बाला साहेब ठाकरे के नाम पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने दुनिया का पहला लकड़ी से बना उपग्रह लॉन्च करने की घोषणा की है? तो लकड़ी से बना उपग्रह लॉन्च करने की घोषणा दोस्तों जो है ये जापान ने की है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने मिट्टी के खिलौनों को जीआई टैग देने की घोषणा की है? मिट्टी के खिलौनों को जीआई टैग देने की घोषणा तमिलनाडु ने की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीसीसीआई द्वारा भारतीय महिला क्रिकेट टीम सीनियर के मुख्य कोच के रूप में किसे नियुक्त करने की घोषणा की गई है? तो ये है दोस्तों रमेश पवार, ये है रमेश पवार। रमेश पवार को सीनियर कोच घोषित किया जाएगा। जल जीवन मिशन के तहत ग्रामीण क्षेत्रों में 100 परसेंट पाइप जल कनेक्शन का लक्ष्य प्राप्त करने वाला दूसरा केंद्र शासित प्रदेश हाल ही में कौन बना है? तो ये जो जल जीवन मिशन है उसको दूसरा केंद्र शासित प्रदेश जो हाल ही में बना है दोस्तों वो है पांडिचेरी, वो है पांडिचेरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक ऐसी स्टेट जहाँ बिक्री के लिए एक नकदी फसल उगाई जाती है उसे डैश के रूप में माना जाता है। तो ये दोस्तों है बागवानी खेती, यह है बागवानी खेती। निम्नलिखित में से कौन कर्नाटक संगीत की त्रिमूर्ति में से एक है? तो कर्नाटक संगीत की त्रिमूर्ति में से एक है जो है त्यागराज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुनिया के सबसे बड़े रेलवे में भारतीय रेलवे की स्थिति क्या है? तो भारतीय रेलवे की स्थिति जो है वो चौथे स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केप ऑफ गुड होप कहाँ स्थित है? तो Cape of Good Hope Good Hope जो है दोस्तों ये दक्षिण अफ्रीका में स्थित है। जैन धर्म और बौद्ध, जैन धर्म और बुद्ध धर्म के उदय में भारत में ईसा पूर्व ढाई शताब्दी से आर्थिक अशांति देखी गई है। तो यह है छठी शताब्दी ईसा पूर्व से। किस देश का संविधान दुनिया का सबसे छोटा संविधान है? किस देश का संविधान दुनिया का सबसे छोटा संविधान दोस्तों ये है अमेरिका। डैश भारत का सर्वप्रथम तटवर्ती आधुनिक समेकित इस्पात कारखाना है। तो यह दोस्तों विशाखा विशाखापत्तनम, यह है हमारा विशाखापत्तनम इस्पात कारखाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरु शिखर डैश के माउंट आबू पर्वतों का शिखर अरावली पर्वत श्रेणी का उच्चतम बिंदु है। तो अरावली पर्वत जो श्रेणी है उसका उच्चतम बिंदु जो है दोस्तों वो है राजस्थान।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पहला नगरपालिका निगम था? नगरपालिका निगम था तो ये दोस्तों है मद्रास नगर निगम, ये है मद्रास नगर निगम। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, एस वी सुनील किस खेल से संबंधित हैं? तो एस वी सुनील जो है दोस्तों ये हॉकी से संबंधित हैं। शतरंज में पहली भारतीय महिला ग्रैंड मास्टर कौन है? तो शतरंज में पहली भारतीय महिला ग्रैंड मास्टर हैं एस विजय लक्ष्मी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जसवीर सिंह किस खेल से संबंधित हैं? तो जसवीर जो हैं दोस्तों ये कबड्डी से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ज्वार बाजरा और रागी को एक साथ किसके रूप में जाना जाता है? ज्वार बाजरा और रागी को मोटा अनाज के रूप में जाना जाता है। उपनिषदों में डैश भाषा का प्रयोग हुआ है, तो उपनिषदों में संस्कृत भाषा का प्रयोग हुआ है। ला लीगा फुटबॉल कप 2021 का खिताब किस टीम ने जीता? तो ला लीग फुटबॉल कप 2021 का खिताब जो है दोस्तों ये एटलांटिको मैड्रिड ने जीता, एटलांटिको मैड्रिड ने जीता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डब्ल्यू एच ओ द्वारा शुरू की गई ई टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव पहल का संबंध है। तो डब्ल्यू एच ओ द्वारा शुरू की गई ई दो हज़ार पच्चीस पहल का संबंध है मलेरिया उन्मूलन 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 से, मलेरिया उन्मूलन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इक्कीसवां दादा साहब फाल्के पुरस्कार से निम्न में से किसे सम्मानित किया गया? तो इक्कीसवां दादा साहब फाल्के पुरस्कार से रजनीकांत को सम्मानित किया गया। ई कैबिनेट को लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना? ई कैबिनेट को लागू करने वाला देश का पहला राज्य बना हिमाचल प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में किसे wild life photographer of the year people's choice award से सम्मानित किया गया है? तो यह है Robert Irwin, Robert Irwin. Next question है, माउंट अन्नपूर्णा को फतह करने वाली पहली भारतीय महिला पर्वतारोही कौन बनी? यह है प्रियंका मोहिते। तो दोस्तों यह था हमारा GK gs सीरीज का सेट नंबर एट। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट सेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।